नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों आप लोगों के लिए एक और बहुत बड़ी खुशखबरी है। छत्तीसगढ़ में एक बार फिर से 191 पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी कर दिया गया है। तो इन पदों के लिए कौन कौन आवेदन कर सकते हैं, शैक्षणिक योग्यता क्या होना चाहिए, आप लोगों को प्रतिमाह कितना वेतन दिया जाएगा, आप लोगों का चयन किस प्रकार से किया जाएगा, कब से कब तक आप लोग आवेदन कर सकते हो, ऑनलाइन आवेदन करना है या फिर ऑफलाइन आवेदन करना है, पूरी डिटेल से इस वीडियो में इसी के बारे में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों अगर आप लोग चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि ऐसी ही काम की वीडियो आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके। तो वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आप लोग यहाँ पढ़ सकते हो विज्ञापन जारी किया कार्यालय संभागीय संयुक्त संचालक स्वास्थ्य सेवाएं के द्वारा, जिसके अंतर्गत 191 पदों पर भर्ती किया जाएगा। विज्ञापन जारी किया गया 25 मार्च 2022 को जारी किया गया है। और दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आप लोग को जानना बहुत जरूरी है, staff nurse, medical lab technologist, नेत्र सहायक अधिकारी एवं रेडियोग्राफर के विभिन्न पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया गया था, जिसके अंतर्गत दोस्तों मेडिकल लैब टेक्नोलॉजिस्ट और नेत्र सहायक अधिकारी के पदों को अपरिहार्य कारणों से स्थगित कर दिया गया है। जी हां दोस्तों, जो मेडिकल लैब टेक्नोलॉजिस्ट और नेत्र सहायक अधिकारी के पदों पर भर्ती किया जाना था उसे किसी कारण की वजह से स्थगित कर दिया गया है। अब केवल जो भर्ती किया जाएगा स्टाफ नर्स और रेडियोग्राफर के 191 पदों पर भर्ती किया जाएगा। इन पदों के लिए जो भी इच्छुक आवेदक आवेदन करना चाहते हैं 30 मार्च 2022 से लेके 18 अप्रैल 2022 शाम 5 बजे तक ऑनलाइन के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। आप लोग यहाँ देख सकते हो ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दिया गया है, मतलब दोस्तों आप लोग कल से आवेदन कर सकते हो। इसी के नीचे आप लोग यहाँ पद का नाम देख सकते हो, स्टाफ नर्स के टोटल 171 पदों पर भर्ती किया जाएगा। प्रतिमाह वेतन दिया जाएगा 28,700 रुपये से लेके 91,300 रुपये तक। इसी प्रकार रेडियोग्राफर के 20 पद पर भर्ती किया जाएगा, प्रतिमाह वेतन दिया जाएगा 28,700 रुपये से लेकर 91,300 रुपये तक। आप लोग यहाँ वर्गवार आरक्षित पदों की संख्या देख सकते हो, किस वर्ग के लिए कितने पदों पर भर्ती किया जाएगा। इसी के नीचे शैक्षणिक योग्यता दिया गया है, आप लोग यहाँ पढ़ सकते हो। स्टाफ नर्स के लिए शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए बीएससी नर्सिंग या फिर पीवीबीएससी नर्सिंग से किया हुआ होना चाहिए। रेडियोग्राफर के लिए जो शैक्षणिक योग्यता मांगा गया है 12वीं पास विज्ञान विषय के साथ होना चाहिए। अन्य यहाँ योग्यता दिया गया है, आप लोग पढ़ सकते हो। और जो भी इच्छुक आवेदक इन पदों के लिए आवेदन करना चाहते हैं वो छत्तीसगढ़ राज्य के मूल निवासी ही होना चाहिए। आप लोग पॉइंट नंबर 2 पढ़ सकते हो। और पॉइंट नंबर 3 में ये बताया गया कि इन पदों के लिए न्यूनतम आयु क्या होना चाहिए। 1/1/2022 को न्यूनतम आयु होनी चाहिए 18 वर्ष और अधिकतम 35 वर्ष होना चाहिए। जो छत्तीसगढ़ के स्थानीय मूल निवासी हैं उन्हें आयु सीमा में छूट दिया जाएगा। दोस्तों आप लोग यहाँ पर डिटेल से पढ़ सकते हो। और दोस्तों आप लोग यहाँ पॉइंट नंबर 14 पढ़ सकते हो, जो आप लोगों का चयन किया जाएगा वो शैक्षणिक योग्यता के आधार पर चयन किया जाएगा। यहाँ पर बताया गया है कि शैक्षणिक तकनीकी योग्यता का 85% अंक और अगर आप लोगों को अनुभव है तो उसका भी अनुभव का अंक दिया जाएगा। उसके बाद में मेरिट सूची जारी किया जाएगा और आप लोगों का चयन किया जाएगा।
तो दोस्तों जो भी महत्वपूर्ण पॉइंट था जो आप लोगों को जानना बहुत जरूरी था वो मैंने बता दिया है। अगर आप लोगों को इसके बारे में और अधिक जानकारी चाहिए तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस विज्ञापन का लिंक दे दूंगा, आप लोग वहां पर जाके डाउनलोड करके और अच्छे से पढ़ सकते हो। तो उम्मीद है कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो आप लोग अधिक से अधिक शेयर कीजिए ताकि ऐसी ही काम की वीडियो जरूरतमंद लोगों तक पहुंच सके। और इस विज्ञापन से संबंधित अगर आप लोगों के पास कोई भी सवाल है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए ताकि हम आप लोगों के सवालों का जवाब दे सकें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।